हाय स्टूडेंट्स, ये आपका जेपी सर विश्व के नाथ काशी विश्वनाथ जी के परम धाम से आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। आशा करता हूँ कि आप सभी सकुशल से होंगे। प्रिय छात्रों, आज हम उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती से संबंधित उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया हूँ। हमारा पहला प्रश्न है, किस पुलिस अधिनियम के तहत राज्य पुलिस का गठन किया गया है? तो पुलिस अधिनियम 1861 धारा तीन के तहत राजकीय पुलिस का गठन किया जाता है। नेक्स्ट, भारत में कुल थानों की संख्या कितनी है? थानों की संख्या पूछा जाए या पुलिस स्टेशन पूछा जाए, एक ही अर्थ है। तो भारत में कुल थानों की संख्या 16,671 है, सोलह हज़ार छः सौ इकहत्तर। भारत के किस राज्य में थानों की संख्या सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश में थानों की संख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट, पुलिस व्यवस्था के जनक कौन है? पुलिस व्यवस्था के जनक कौन है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को पुलिस व्यवस्था का जनक कहा जाता है। उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस विभाग में प्रमोशन कितने वर्ष बाद होता है? पुलिस विभाग में प्रमोशन प्रोन्नति कितने वर्ष बाद होता है? तो 11 से 12 साल के बाद पुलिस विभाग में प्रोन्नत किया जाता है। उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कब हुई थी? उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना अठारह ईस्वी में इलाहाबाद में हुई थी, जो वर्तमान में प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा थाना कौन सा है? तो छात्रों, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा थाना आगरा जोन में फिरोजाबाद जिले का नारखी थाना है। फिरोजाबाद जिले का नारखी थाना है। पुलिस के ध्वज का रंग क्या है? पुलिस के ध्वज का रंग लाल और नीला होता है। पुलिस के ध्वज का रंग लाल और नीला होता है। भारत में सबसे पुरानी पुलिस कौन सी है? असम राइफल्स। यह देश का सबसे पुराना पुलिस बल है। असम राइफल्स की स्थापना कब हुई थी? 1835 ईस्वी में। 1835 ईस्वी में इसे कछार लेवी के नाम से जाना जाता था। आगे चलकर 1971 में इसका नाम असम राइफल्स में परिवर्तित हो गया। इसे प्यार से पूर्वोत्तर का प्रहरी और पर्वतीय लोगों का मित्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पुलिस विभाग में कितने पद होते हैं? तो पुलिस विभाग में कुल 16 पद होते हैं।
अगला प्रश्न, केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? तो आपका जवाब होगा भोपाल में। भोपाल में केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में थाना दिवस महीने में किस किस दिन मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में थाना दिवस महीने में दो बार मनाया जाता है, प्रत्येक माह के दूसरे और चौथे शनिवार को। अगला प्रश्न, पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 अक्टूबर को। 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न, पुलिस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पुलिस का full form P for public, O for officer, L for legal, I for investigation, C for criminal और ई फॉर इमरजेंसी। इस प्रकार पुलिस का फुल फॉर्म हुआ public officer for legal investigation and criminal emergencies. अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग का प्रतीक चिन्ह मछली है। इस प्रतीक चिन्ह में नेवी ब्लू और रेड का इस्तेमाल किया गया है। यह प्रतीक चिन्ह डीजीपी से लेकर सिपाही तक अपनी वर्दी पर दाहिने जेब अर्थात नेम प्लेट के ऊपर लगाते हैं। उत्तर प्रदेश में कुल कितने पुलिस जिले हैं? तो उत्तर प्रदेश में कुल पचहत्तर पुलिस जिले हैं। अगला प्रश्न है, पुलिस विभाग में सबसे बड़ा पद कौन सा है? तो पुलिस विभाग में सबसे बड़ा पद डीजीपी का होता है, जिसे पुलिस महानिदेशक कहते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है director general of police. Police विभाग का सबसे छोटा पद कौन सा है? तो पुलिस विभाग का सबसे छोटा पद कांस्टेबल का होता है, जिसकी भर्ती चल रही है। अगला प्रश्न है, कांस्टेबल के वर्दी में कितने स्टार होते हैं? तो छात्रों आपका जवाब होगा शून्य। कांस्टेबल की वर्दी में एक भी स्टार नहीं होती। पुलिस विभाग में किसके वर्दी में एक स्टार होता है? तो आपका जवाब होगा एएसआई। जो एएसआई होते हैं, जिसे आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर कहते हैं, उनके वर्दी में एक स्टार होता है। अगला प्रश्न है, पुलिस विभाग में किसके वर्दी में दो स्टार होते हैं, डबल स्टार होता है? तो छात्रों, जो चौकी इंचार्ज होते हैं या थाना इंचार्ज होते हैं, जिसे आप एसएचओ कहते हैं, उनके वर्दी में दो स्टार पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग का आदर्श वाक्य क्या है? आदर्श वाक्य अर्थात नारा। तो उत्तर प्रदेश पुलिस का आदर्श वाक्य है, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा।
उत्तर प्रदेश में कुल थानों की संख्या कितनी है, अर्थात पुलिस स्टेशनों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में कुल पुलिस स्टेशन है 1526, 1526। पुलिस की हिंदी क्या होती है? तो छात्रों, पुलिस की हिंदी जो है राजकीय जनरक्षक होता है। पुलिस को जो है राजकीय जनरक्षक कहा जाता है। उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कहाँ हुई थी? इसको मैं पहले बता चुका हूँ। उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना इलाहाबाद, वर्तमान में इसे प्रयागराज कहते हैं, इलाहाबाद में हुई थी। एसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एसपी का फुल फॉर्म होता है सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसके हिंदी में पुलिस अधीक्षक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, एसएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एसएसपी का फुल फॉर्म होता है सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। इसका हिंदी होगा वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक। पुलिस विभाग में आपात सेवाएं प्राप्त करने के लिए हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो इसमें 112 का प्रयोग किया जाता है। 112 का जो है पुलिस विभाग में आपात सेवाएं प्राप्त करने के लिए किया जाता है। छात्रों, यदि हमारी मेहनत आपको अच्छा लगे या वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।